डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं बिहार बीपीएससी टीचर थ्री को वैकेंसी को लेकर के फ्रेंड जो अपडेट निकल के आ रहा है फ्रेंड, आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे बड़ी बात है फ्रेंड, देख सकते हैं आप लोग जितने भी कैंडिडेट अगर टीचर थ्री को लेकर के वैकेंसी का अपडेट का वेट कर रहे हैं तो फ्रेंड फाइनली जो कि कुछ नोटिफिकेशन निकल के आ चुका है फ्रेंड, कुछ लीक निकल के आ चुका है। तो कब से फ्रेंड ये स्टार्ट होने वाला है, कब से वैकेंसी का नोटिस आने वाला है, ऑफिशियली नोटिफिकेशन, फिलहाल जो ये फ्रेंड ये बेसिकली इन्फॉर्मेशन जो निकल के आया है फ्रेंड, मैं आज इसके बारे में बताने वाला हूँ। और वीडियो को फ्रेंड लास्ट तक देखें तभी आपको पता चलेगा फ्रेंड कब से स्टार्ट होने वाला है और कब तक आपको जो कि वैकेंसी देखने के लिए फ्रेंड मिल जाएगा। जितने भी कैंडिडेट फ्रेंड बीपीएससी थ्री का जो कि वेट कर रहे हैं फॉर्म फिलअप करने के लिए, तो उसके लिए फ्रेंड खुशखबरी आ चुका है और आप लोग जो है कि बहुत जल्द जो फॉर्म को भर सकते हैं। जितने भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं बीपीएससी थ्री टीचर को लेकर के, जितने भी तक कैंडिडेट तैयारी में लगे हुए हैं एग्जाम को लेकर के, फॉर्म भरने को लेकर के, तो सारा चीज फ्रेंड आपको यहाँ पे अब देखने के लिए मिल जाता है। तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को पता है कि बीपीएससी वन में देखे थे एक लाख सत्तर हजार जो कि कुछ वैकेंसी दिया गया था, फिर टू में भी आपने देखा अच्छा खासा वैकेंसी दिया गया था और अब जाकर के फ्रेंड थ्री का यहाँ पे तैयारी होना शुरू हो चुका है। तो बेसिकली इन्फॉर्मेशन फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि अभी कमिंग सुन में है। जो वैकेंसी डिटेल्स है फ्रेंड मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ी बात इसमें कौन कौन से अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन नहीं कर सकते हैं। तो इसमें फ्रेंड एक चीज़ देखेंगे, आपको फ्रेंड मैं पहले भी बता दूं, इससे पहले भी, भी मैंने आपको बताया और अभी भी बता रहा हूं कि सरकार के द्वारा हर साल अगस्त में जो कि चालीस से पचास हज़ार वैकेंसी लाने का जो कि वादा कर चुकी है सरकार, जो कि आपको देखने के लिए मिल भी रहा है। कंटिन्यू देख रहे हैं कि आप लगातार टीचर लाइन में वैकेंसी आ ही रहा है और आप लोग फिलअप कर ही रहे हैं, चाहे वो हाई स्कूल से लेकर के प्राइमरी हो या मिडिल हो, सभी स्कूलों में देख सकते हैं कुछ ना कुछ सरकार जो कि आप आपको सीट दे रहा है और आप लोग जो कि अच्छा खासा फॉर्म भर के आप लोग जॉब भी ले रहे हैं फ्रेंड। यहाँ पे समझते हैं फ्रेंड जो इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या होने वाला है फ्रेंड। तो आपको फ्रेंड ध्यान में रखना है कि आपका जो फ्रेंड फॉर्म फिलअप स्टार्ट है वो लगभग फ्रेंड आपका जो है कि देखिए फॉर्म फिलअप स्टार्ट का जो फ्रेंड कंडीशन है यहाँ पे अगर आप समझेंगे तो देखेंगे कि आपका जो फ्रेंड एग्जाम डेट है, डेट ऑफ एग्जामिनेशन, वो फ्रेंड आपका अगस्त चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस आपका फ्रेंड यहाँ पे जो है कि मेंशन किया गया है। आप ये चीज को फ्रेंड समझेंगे अगर चौबीस अगस्त में अगर आपका एग्जाम शुरू होने वाला है तो इससे पहले ही आपका फ्रेंड जो कि फॉर्म फिलअप और सारा सेटअप होने वाला है। तो ये चीज को फ्रेंड आपको समझना है जो कि मैं अच्छे से क्लियर करने वाला हूँ। और यहाँ पे फ्रेंड जो आपका फीस रहने वाला है बीपीएससी थ्री में, टीचर थ्री का जो वैकेंसी में फीस लगने वाला है आपका फ्रेंड यहाँ पे देखेंगे तो कैंडिडेट जो जनरल और यूआर से आते हैं उसके लिए यहाँ पे साढ़े सात सौ रुपये चार्ज रखा गया है। और वहीं पे friend S C S T candidate के लिए यहाँ पे फ्रेंड दो सौ रुपये चार्ज है। ऑल फीमेल कैंडिडेट का यहाँ पे फ्रेंड आपका जो है कि दो सौ रुपये चार्ज रहने वाला है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी दो सौ रुपये चार्ज रहने वाला है। अदर स्टेट वाले कोई भी अगर ऑल अदर अप्लीकेशन जितने भी फ्रेंड कैंडिडेट अप्लाई करते हैं, जैसे अदर स्टेट का हो गया या बिहार के अदर कैंडिडेट हैं, तो उसके लिए साढ़े सात सौ रुपये है। यहाँ पे सैलरी अगर देखेंगे बीपीएससी थ्री में फ्रेंड तो इसमें फ्रेंड कोई खास आपका इंप्रूवमेंट नहीं देखने के लिए मिलेगा। जो फ्रेंड वन और टू में रखा गया था रखा गया था वही सेम आपका इसमें भी देखने के लिए मिलेगा। एक से पांच के लिए अगर आप फॉर्म को फिलअप करते हैं तो उसके लिए देखेंगे पच्चीस हजार प्रति माह रखा गया है। छह से आठ के लिए आपका अट्ठाईस हजार यहाँ पे फ्रेंड सैलरी रखा गया है। और वहीं पे नौ से दस के लिए यहाँ पे फ्रेंड इकतीस हजार सैलरी आपका यहाँ पे रखा गया। और वहीं पे फ्रेंड अगर नौ से दस के लिए जो कि माध्यमिक की शिक्षा के लिए अगर आप जाते हैं फ्रेंड, तो जो कि विद्यालय अध्यापकों के लिए अगर आपका होता है तो उसमें भी इकतीस हजार देखने के लिए फ्रेंड आपको मिलता है। और ग्यारह से बारहवीं को लेकर के यहाँ पे फ्रेंड देखेंगे तो आपका जो है कि बत्तीस हजार सैलरी होने वाला है। तो बहुत सारा इस तरह से आपको फ्रेंड यहाँ पे इंक्रीज देखने के लिए मिलेगा।
जो पीजीटी शिक्षक बनेंगे ग्यारह से बारहवीं के लिए, उसके लिए फ्रेंड बत्तीस हज़ार है। और जो यहाँ पे प्रधानाध्यापक हेतु रिक्त पद में जो अप्लाई होगा फ्रेंड, उसके लिए यहाँ पे पैंतीस हज़ार सीट सैलरी रहने वाला है फ्रेंड। तो ये सब चीज़ को फ्रेंड आपको ध्यान में रखना है। जो मेन पॉइंट है यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स, मतलब कि फ्रेंड जो आपका सीट होने वाला है कि किस पोस्ट पे फ्रेंड आपका कितना सीट देने वाला है, तो वो चीज़ को आप यहाँ पे देखेंगे। जैसे आपका छह से आठ के लिए हो या नौ से दस के लिए हो या फिर आपका जो है कि पीजीटी नौ से दस के लिए हो, तो इस कंडीशन में देखेंगे अभी आपका सीट फ्रेंड यहाँ पे नील रखा गया, कोई भी अभी आपको सीट नहीं दिया गया। तो ये फ्रेंड जब आपका नोटिफिकेशन क्लियरली अपडेट होगा तब जाकर के आपको पता चलेगा। अभी फ्रेंड सारा चीज आपको यहाँ पे देख सकते हैं, कमिंग सुन में आपको देखने के लिए मिलेगा सारा वैकेंसी डिटेल, सारा चीज जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट फ्रेंड होने वाला है उस चीज को फ्रेंड आप यहाँ पे अच्छी तरह से समझेंगे, देखेंगे। तो आपको मैं फ्रेंड बता दूं, बेसिकली आपका टेन मैट्रिक जो है कि आपका जरूर होना चाहिए। अगर आप मैट्रिक कर लिए, इंटर कर लिए तो ये तो आपका फ्रेंड अनिवार्य है, जरूर चाहिए चाहिए। बट इसके बाद जो होता है फ्रेंड, जैसे आपका डीएलएड होता है, बीएड होता है, या फिर इसके बाद का कोई क्वालिफिकेशन आपने कंप्लीट किया हुआ है, बाकी आपका जो पेपर होता है जैसे जाति प्रमाण पत्र या निवास प्रमाण पत्र या दिव्यांग सर्टिफिकेट या ये सब चीज में अगर आप आते हैं तो ये सारे सर्टिफिकेट, या अगर ओबीसी कैंडिडेट आते तो आपको फिर वहां पे एनसीएल लगाना होता है, जो एनसीएल आप करेंट बनवा के रखेंगे, क्योंकि वैकेंसी बहुत ही जल्द फ्रेंड आपको देखने के लिए मिलेगा, जो मैं लास्ट में आपको बताने वाला हूँ कब से कब तक आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगा और कब तक आपका ऑनलाइन शुरू हो जाएगा फ्रेंड। तो इसलिए अगर ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं तो आप अपना एनसीएल सर्टिफिकेट बनवाएंगे, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आप लोग अपना जो है कि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनाएंगे। बाकी एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट बना के रखना जरूरी है फ्रेंड, क्योंकि इसमें आपका करेंट पेपर लगता है। तो ये सब सारे प्रोसेस करने में फ्रेंड आपको कम से कम पंद्रह से बीस दिन का भी समय लग सकता है, तो इसलिए आप लोग जल्द से जल्द पेपर को तैयार करेंगे। बाकी जो भी फ्रेंड आपका सीटीएट है या स्टेट पेपर है, जो भी दक्षता है, आप सारी चीज़ को पेपर को अच्छी तरह से नोट करेंगे, समझेंगे। अगर आप मेरे पुराने वाले वीडियो को भी देखेंगे तो आपको वहां से समझ में आ जाएगा और वो सारी चीज़ को आप वहां पे चेक कर लेंगे अच्छी तरह से और डिटेल्स को पेपर को तैयार करके फ्रेंड आप लोग रखेंगे। यहाँ पे फ्रेंड एलिजिबिलिटी जो चाहिए फ्रेंड क्वालिफिकेशन बीपीएससी थ्री में फ्रेंड, तो आप देखेंगे यहाँ पर एक से पाँच को लेकर के छह से आठ को लेकर के जो यहाँ पे फ्रेंड बताया गया कि अगर बीएड वाले कैंडिडेट आपको फ्रेंड फिफ्टी परसेंट चाहिए यहाँ पे, अगर आप जो कि उसके बाद कोई दूसरा आप जो कि कैंडिडेट है तो 45 परसेंट, तो आप इसको फ्रेंड देखेंगे तो अच्छे से आपको समझ में आएगा। जो B A B S C B com करके बी एड करते हैं तो उसके लिए भी 55 परसेंट यहाँ पे रखा गया, और बाकी जो छः से आठ को लेकर के तो उसके लिए 55 परसेंट है, बाकी सभी के लिए 50 परसेंट या 45 परसेंट आपको फ्रेंड यहाँ पे कम से कम क्वालिफाइड नंबर आपको चाहिए जो पास आउट करने के लिए। बाकी फ्रेंड सभी का यहाँ पे अलग अलग रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे नौ से दस के लिए तो उसके लिए फ्रेंड आपको यहाँ पे अलग देखने के लिए फ्रेंड मिलता है। जो आपका फ्रेंड जो बीएड है या सीटीएट है या फिर स्टेट पेपर है वो कब किस डेट से फ्रेंड आपका जो है कि पास आउट होना, जो दो हज़ार दो में आया था, सात में आया था, अगर वो सब आपने उत्तीर्ण किया है तो वैसे सब कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते। तो ये सारे चीज़ को फ्रेंड आपको जो कि नोटिस को अच्छे तरह से इसको पढ़ना है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इसको फ्रेंड आप अच्छी तरह से आप अपने क्वालिफिकेशन के अनुसार, जैसे आपने बीएड या डीएलएड कंप्लीट किया हुआ है या फिर बीटेक है आपका या फिर आपका पीएचडी है, जो भी क्वालिफिकेशन है तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्वालिफिकेशन को चेक करेंगे और अच्छी तरह से आप देखेंगे कि आप किसके लिए उत्तीर्ण है और क्या आपका क्वालिफिकेशन कितना परसेंटेज आपको चाहिए इसमें आपको पास आउट होने के लिए। ये फ्रेंड जो बीपीएससी टीचर का फ्रेंड जो न्यू वैकेंसी आ रहा है फ्रेंड, इसका फ्रेंड ये इस तरह का रिक्वायरमेंट है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। और रही बात फीस को लेकर के, सैलरी को लेकर के, वो तो आपको क्लियर हो ही चुके फ्रेंड कि आपको क्या डॉक्यूमेंट्स तैयार करना है और क्या सैलरी और क्या फीस आपका लगने वाला है। रही बात अप्लाई का फ्रेंड, तो मैं फ्रेंड बता दूं इसका जो फ्रेंड ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जो प्रॉपर आपको वैकेंसी का सीट के साथ जो देखने के लिए मिलेगा, तो आपको जो फिर मैं फ्रेंड बता दूं जो कि पंद्रह फरवरी तक आपको हो सकता है कि वैकेंसी का नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाए। पंद्रह फरवरी तक फ्रेंड आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल सकता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया चौबीस अगस्त से आपका फ्रेंड जो है कि एग्जाम देखने के लिए मिलेगा। अगर फ्रेंड आपका चौबीस अगस्त को एग्जाम लिया जाएगा फ्रेंड, तो उसके अकॉर्डिंग फ्रेंड आप अगर देखेंगे तो आपका एग्जाम जो कि नोटिफिकेशन और अप्लाई उससे पहले ही शुरू हो जाएगा। तो पंद्रह अगस्त तक फ्रेंड एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि आपका जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियली फ्रेंड वो देखने के लिए मिल जाए और कितना सीट पे फ्रेंड बहाली होगा वो भी फ्रेंड आपको देखने के लिए मिल जाएगा पंद्रह फरवरी तक। तो उसके बाद जो फ्रेंड आपका एग्जाम है फ्रेंड वो आपका जो है कि मार्च तक आपका एग्जाम भी देखने के लिए फ्रेंड मिलेगा। आप अगर मार्च तक चेक करेंगे तो आपको एग्जाम देखने के लिए मिलेगा और पंद्रह फरवरी तक आपको जो कि नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगा। अभी फ्रेंड देख सकते हैं अभी सभी चीज आपको कमिंग सुन में ही देखने के लिए मिलता है बीपीएससी थ्री का। तो आप लोग को फ्रेंड जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है, जो भी पेपर है, आपको फ्रेंड अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेना है, तैयारी कर लेना है अच्छी तरह से। एक चीज का फ्रेंड आपको और ध्यान में रखना है कि अगर आपके आधार कार्ड में किसी भी तरह का गड़बड़ी है फ्रेंड, अगर आपका जो आधार कार्ड है वो अगर मार्कशीट के अनुसार नहीं है तो आपको फ्रेंड आपके आधार कार्ड में जो डिटेल्स है उसको मार्कशीट के अनुसार करके रखना जरूरी है। और एक चीज फ्रेंड इस बार ये भी एक बदलाव हो सकता है कि अगर आपके आधार कार्ड में सिक्स मंथ के अंदर में अगर किसी भी तरह का चेंज किया जाता है तो आपको फ्रेंड रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपका काउंसलिंग जो है कि नहीं होगा। तो आपको फ्रेंड ये चीज का भी ध्यान में रखना। ये फ्रेंड इनकेस बदलाव आपको इस बार देखने के लिए मिल सकता है। अभी इसके बारे में कोई भी क्लियर नोटिफिकेशन नहीं है, बट फ्रेंड ये जो कि कुछ लीक्स है जो निकल के आया फ्रेंड, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो आपको फ्रेंड ध्यान रखना है कि आपका डिटेल्स और आपका डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स, आपका आधार कार्ड सभी मैचिंग होना चाहिए। अगर सिक्स मंथ के अंदर में आप किसी भी तरह का फोटो, सिग्नेचर, नाम, डेट ऑफ बर्थ या कोई भी चीज अगर चेंजेस करते हैं आधार कार्ड में, तो हो सकता है कि आपका फ्रेंड इस बार काउंसलिंग से आपको फ्रेंड हटा दिया जाए। अगर आपका रिजल्ट भी बन जाता है बट आपको काउंसलिंग करने नहीं दिया जाएगा। तो इसलिए फ्रेंड ये सब चीज को फ्रेंड आपको ध्यान में रखना और डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरह से कैरी करना है फ्रेंड। तो पंद्रह फरवरी तक फ्रेंड आपको उम्मीद है कि नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल, मिल सकता है। और आपको जो है कि जैसा मैंने आपको फ्रेंड क्लियर कर दिया कि आपका जो है कि पंद्रह फरवरी तक आपको नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगा और मार्च तक फ्रेंड आपका जो कि हो सकता है कि आपका फॉर्म फिलअप क्लियर हो जाए, फॉर्म भरवा ले सरकार और आपका जो कि अगस्त तक में एग्जाम भी क्लियर कर ले। कुछ नोटिफिकेशन है जो आप फ्रेंड देख सकते हैं, बाकी का डिटेल्स लिंक फ्रेंड आपको डिस्कशन में मिल जाएगा, चेक कर लेंगे आप अच्छी तरह से वहां से। बीपीएससी के द्वारा फ्रेंड जो एग्जाम कैलेंडर जारी किया गया, अगर आप इसको यहाँ पे फ्रेंड देखेंगे तो कुछ इस तरह से फ्रेंड आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि नोटिफिकेशन है देख सकते हैं पच्चीस एक चौबीस को फ्रेंड जारी किया गया है। इसका डिटेल्स जो आपको सारे चीज यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, किस वीक में फ्रेंड क्या आपका होने वाला है, सारा चीज आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में फ्रेंड मिल जाएगा, तो आप लोग जरूर इसको चेक कर लेंगे अच्छी तरह से फ्रेंड। तो आई होप कि आप जानकारी फ्रेंड अच्छा लगा फ्रेंड। अगर आप लोग चाहते फ्रेंड इसी प्रकार से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहे तो फ्रेंड जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले फ्रेंड, ताकि आने वाले समय और आज जैसे फ्रेंड नोटिफिकेशन आता है और कैसे फ्रेंड फॉर्म को फिलअप करना है सभी टॉपिक को लेकर के फ्रेंड आपको अच्छे से समझ में आया और मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊंगा सेपरेट, आप अच्छे से देख करके फॉर्म को फिलअप करेंगे। तो वीडियो देखने के friend thank you so much. मिलते फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नहीं तो फ्रेंड जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले फ्रेंड।